नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे TYPES OF HAMMER के बारे में कि हैमर कितने प्रकार का होता है। हैमर का प्रयोग हम वर्क पीस या जॉब को हिट या स्ट्राइक करने के लिए करते हैं और इसे एक स्ट्राइकिंग टूल के तौर पर fitting shop, machine shop, smithing shop, sheet metal shop इत्यादि में इस्तेमाल किया जाता है आवश्यकता के अनुसार। और हैमर की बात करें किस मटेरियल का ये बना होता है, इसका जो ये हेड होता है ये basically forged high carbon steel का बना होता है और इसमें जो हैंडल हम इंसर्ट करते हैं वो जो हैंडल है वो वुड या लकड़ी का बना होता है। लकड़ी के तौर पर हम शीशम का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सॉलिड बैम्बू का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें कौन-कौन से पार्ट होते हैं, मोस्टली जो भी हैमर है उसमें जो मेन पार्ट होते हैं, यहाँ बॉटम में अगर आप देखें ये जो फ्लैट एंड है इसे हम फेस कहते हैं। इस फेस के बिल्कुल अपोजिट का जो एंड होता है इसे हम पिन कहते हैं और इस पोर्शन को हम चीक कहते हैं और इसके बीच में एक होल बना होता है जिसमें हम हैंडल को इंसर्ट करते हैं उसे आई कहते हैं। आई जो है ये ओवल शेप की भी हो सकती है, इलिप्टिकल शेप की भी हो सकती है और पिन की शेप भी आवश्यकता अनुसार बदली जा सकती है। तो ये इसे हम नेक कहते हैं और यहाँ से यहाँ तक का पोर्शन पोल कहलाता है। अब बात करते हैं कि हैमर को किस आधार पर वर्गीकृत क्लासीफाई किया जाता है। हैमर को उसके साइज के आधार पर क्लासीफाई किया जाता है और साइज में हम वेट को कंसीडर करते हैं कि किस वेट का हैमर है। तो हैमर के जो मेन कैटेगराइजेशन है, सबसे पहले है HAND HAMMER और स्मिथ्स हैमर, दूसरा है SLEDGE HAMMER और तीसरा है POWER HAMMER. जो HAND HAMMER होते हैं ये साइज में भी छोटे होते हैं और लाइट वेट इनका होता है जीरो दशमलव एक एक किलोग्राम से एक दशमलव आठ किलोग्राम तक इनका जो वेट है वो वेरी करता है और इसे स्मिथ के द्वारा खुद इस्तेमाल किया जाता है। जो SLEDGE HAMMER होते हैं ये साइज में भी बड़े होते हैं, हैवी वेट होता है इनका और तीन किलोग्राम से आठ किलोग्राम के बीच में रहते हैं। एक प्रकार से हैवी ड्यूटी हैमर होते हैं और इनका जो वेट है वो HAND HAMMER के मुकाबले तीन से चार गुना ज़्यादा होता है। जो POWER HAMMER है ये बेसिकली इलेक्ट्रिक ड्रिवन हैमर होते हैं। इसे हम जब यूज़ करते हैं जब हमें ज़्यादा एक प्रकार से कंप्रेसिव फोर्सेस अप्लाई करने पड़े या फिर हमें ज़्यादा प्रोडक्शन की आवश्यकता हो, तब POWER HAMMER का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखते हैं कि जो HAND HAMMER है इसको फर्दर कैटेगराइज किया गया है। इसमें इसके बेसिकली जो टाइप अगर हम देखें, तीन टाइप हम देख रहे हैं, ball peen hammer, cross peen hammer और STRAIGHT PEEN HAMMER. तो इन तीनों में अगर देखें कंस्ट्रक्शन मोस्टली तीनों की सिमिलर ही है, फ़र्क सिर्फ है जो पिन की शेप होती है। जो BALL PEEN HAMMER है इसकी जो पिन होती है वो राउंड शेप की या स्फेरिकल शेप की हो सकती है।
और इसका इस्तेमाल हम जो रिविट्स होते हैं उसको सेट करने के लिए करते हैं। और जो BALL PEEN HAMMER है इसे हम मशीनिस्ट हैमर के नाम से भी जानते हैं और ऑर्डिनरी जो लाइट वर्क है उसको करने में इसका इस्तेमाल होता है। और उसके बाद जो CROSS PEEN HAMMER है, इसमें जो ये पिन होती है ये बेसिकली हैंडल के एक्सिस के 90 डिग्री पर होती है, जो CROSS PEEN HAMMER है। और CROSS PEEN HAMMER की अगर हम बात करें, इसका प्रयोग हम थोड़ा सा हैवी वर्क में करते हैं, फिटिंग शॉप में या फिर सीट में जो स्मिथिंग शॉप है वहाँ पर मेटल को स्प्रेड करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद जो STRAIGHT PEEN HAMMER है, इसमें जो पिन होती है वो बिल्कुल पैरेलल होती है हैंडल के एक्सिस के, STRAIGHT PEEN HAMMER के केस में। और इसकी जो पिन की जो विड्थ होती है और जो फेस का डायमीटर होता है उसके बराबर रहती है। और इसका कार्य बेसिकली जो मटेरियल है उसको स्ट्रेच करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद बात आती है SLEDGE HAMMER की। SLEDGE HAMMER की अगर हम बात करें, यह भी बेसिकली तीन टाइप का है। STRAIGHT PEEN SLEDGE HAMMER, जैसा आप डायग्राम में देखें, बिल्कुल इसमें ये जो पिन होती है बिल्कुल एक्सिस के पैरेलल होती है और इसका जो फेस है वो भी फ्लैट होता है। उसके बाद CROSS PEEN SLEDGE HAMMER, तो इसमें ये जो पिन है, ये जो एक्सिस होता है हैंडल के, इसके 90 डिग्री पर होती है, फ्लैट फेस होता है। और तीसरा है डबल एंडेड और डबल फेस्ड SLEDGE HAMMER. अब नाम से ही पता चलता है डबल फेस्ड कि इसके दोनों जो एंड्स होते हैं वो सेम शेप के होते हैं, फ्लैट फेस होते हैं। जो पिन और फेस दोनों की जो शेप है वो सेम होती है। उसके बाद जो तीसरा टाइप है वो है POWER HAMMER. POWER HAMMER की जैसे हमने बात की है कि इसका प्रयोग हम तब करते हैं जब हमें ज़्यादा क्वांटिटीज़ में जो भी ऑब्जेक्ट्स को हमें या वर्क पीस को बनाना होता है और इलेक्ट्रिकल पावर से इसको ड्राइव किया जाता है। और इसमें बेसिकली जैसा हम फोर्जिंग में करते हैं, फोर्जिंग में जब हमें मटेरियल की जो शेप देनी है तो उस पर हमें कंप्रेसिव फोर्सेस को अप्लाई करना पड़ता है, तो उस समय POWER HAMMER का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके जो टाइप्स हैं उसमें है SPRING HAMMER है, PNEUMATIC HAMMER है, STEAM HAMMER है, DROP HAMMER या फिर DROP STAMP. तो ये टाइप्स हैं हैमर के, हम अपनी ज़रूरत के अनुसार इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो हैमर हैं, जब भी हम हैमर का इस्तेमाल करते हैं तो कुछ ऐसे फैक्टर हैं जो इसकी परफॉर्मेंस को इन्फ्लुएंस करते हैं। जैसे सबसे पहला फैक्टर हो सकता है कि शेप और साइज़ क्या है जॉब की। दूसरा हो सकता है फॉलिंग वेट ऑफ हैमर, की जब भी हैमर फॉल करेगा तो उसका वेट कितना है। तीसरा कि किस हाइट से जो हैमर है वो फॉल करेगा। तो ये कुछ फैक्टर हैं जो हैमर की परफॉर्मेंस को इन्फ्लुएंस करते हैं। अब बात आती है कैसे हम चूज़ करेंगे कि कौन सा हैमर हमें कब चाहिए। तो उसके लिए बेसिकली वो डिपेंड करता है कि हमें किस तरह का कार्य करना है। अगर लाइट वर्क हमें करना है तो ऐसी स्थिति में हम HAND HAMMER का इस्तेमाल कर सकते हैं।
और जब हमें थोड़ा हैवी ड्यूटी वर्क करना है तो SLEDGE HAMMER का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे जो HAND HAMMER है जो स्मिथ कार्य करता है वो खुद ही इसको यूज़ कर सकता है, लेकिन जो SLEDGE HAMMER है इसे जो स्मिथ का जो हेल्पर होगा वो इसका इस्तेमाल करेगा, क्योंकि जैसे हमें पता कि हैवी वेट होते हैं और इनके प्रयोग से हम ज़्यादा फोर्स को अप्लाई कर सकते हैं, एक प्रकार से फोर्स को एम्पलीफाई किया, एम्पलीफाई कर सकते हैं। और इसमें जो हैंडल भी होता है वो उसकी जो लेंथ होती है थोड़ी सी ज़्यादा होती है और इसे स्विंग करके भी इसको स्ट्राइक किया जा सकता है। और जैसा हमने बात की POWER HAMMER की, कि POWER HAMMER तो जब हमें नंबर ऑफ एक प्रकार से प्रोडक्शन, मास प्रोडक्शन हमें कंपोनेंट्स की करनी है तब हम POWER HAMMER का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि हैमर कितने प्रकार का होता है, किस आधार पर उसको कैटेगराइज किया जाता है, वो किस मटेरियल का बना होता है, कहाँ कहाँ उसका इस्तेमाल होता है और इसके कौन-कौन से पार्ट होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।